तो इस वीडियो में हम आप बच्चों से डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरीके से नेशनल इंकम को मैजर किया जाता है तो तीन मैंठ से बारे में हम डिटेल में आप बच्चों से करेंगे इसमें से पहला मैठ सने में इंकम मैठ संधुरेंगे और इंकम को जब जूडकर निशिनल कंग करते हैं तो इसको पूल थैंक मेoberड क्या है income method हमें बताता है कि चार तरीके के factor हैं कॉन कॉन से factor है ? land, labor, capital, enterprises और production process में इन सभी को मिलता है factor income और income method वो होता है जिसमें हम जितनी भी factor income मिल रही है normal residence को in one accounting year उन सभी factor income को जब हम जोड़ देते हैं तो जोड़कर जो income मिलती है उसको हम बोलते है national income यानि कि एक एक साल में एक accounting year में जो देश के normal residence on कर रहे हैं कौन सी earning होनी चाहिए factor earning यानि कि काम के बदले income होनी चाहिए अगर transfer income है तो उसको हम इंक्रूड नहीं करेंगे यह आपको बात समझनी चाहिए तो इसको बोलते बच्चो फेक्टर इंकम अब देखिए income में में कौन पॉन से component आते हैं एक बार component के बारे में बात कर लेते फिरम आपको कर्मचारी अपने मालिक के लिए काम करता है तो company उसको कई प्रकार के चीज़े प्रवाइड कराती है कुछ cash होता है कुछ काइंड में होता है जैसे माल लीजे मैं किसी college में जॉब करता हूँ और college वाले मुझे एक rent free house देते रहने के लिए तो यह कोई भंडारा थोड़ नहीं है जो कैसी दे दिया होगा यह किसी ना किसी काम के बदले दिया होगा अगर company का मालिक अपने employee को कुछ भी देता है जैसे rent free house देता है या car देता है या माले जे convince दे रहा है तो यह तमाम चीज़े as a kind के रूप में consider की जाएंगी तो मालिक द्वारा company के employee द्वारा employee को सरी employer द्वारा employee को जितनी भी चीज़ें provide की जाती है वो सारी के सारी compensation of employee का पार्ट होती है इसके अंदर क्या क्या चीज़े आती है बच्छो wage and salary cash के काइंड के रुप में त्यासिट होता है की एगर आप किसी को पेड़ाने की phdk कि पडले की परमिशन दी ढ dato यह था तो यह टोरीक कि इंकम होई यह एगर वह कर बढ़रा तो ऊप्र चीज़े और स्कूल में पढ़़ा अपता तो इसको 20 पार ईंडिया की बात किए थुज गरूर्मेंट इंप्लने उन को मिलता है एन्के गौबर्मेंट जो है दिते के दो तरीकें के बारे बता दिक हो मैं आपको अन्प एसमें दो तरीके ओ से एंप्लोयर करता है को चो उलाय कर रहा है उसको उसको नंपनेटिकम Siis ह tv me इसको पचामील करा है इसको सामिल नहीं करते लें जो इम्प्लॉय करता है उसको भी सामिल करते है लेसी इंप्लोयर कंट्रिबूशन टू सोसल सिक्योर्टी स्कीम यह सब कुछ हमारा कंपन्शेशन इंप्लाई ही कहलाता है ऑपरेटिंग सर प्लस की बात करें बच्छो तो ऑपरेटिंग सर प्लस क्या है वो भी एक बारम दब शमल देते हैं देखे के एक ओता इंकम्स वर्क दूसरा इंकम्स प्रॉपर्टी इंकम्स रॉंट्रों इंटर्पियृज्शं उसको जोड़कर मों बोलते हैं ऑपरेटिंग सर प्लस यानि क्या क्या चीज़ आती है बच्छो इंकम्स रॉंपर्टी यॉने के इसके अंदर आए गाइगा इंट्रेस इंट्रप्रेंश्प से आते ही प्रॉफिट और प्रॉफिट के बच्चों 3 इससे हो जाते हैं और यह वह इंकम का हिस्सा रिख के रुप में पय कर दिया जाता है डिवीडेंट वह इससा होता है जिसको गवर्मेंट पे कर देती है गवर्मेंट जो है ग्युए नहीं कंपनी जिसको प्रॉफिट हुआ वो पे कर देता है अपने शियरोल्डर को मालिकों को और रिटेंड इंकम या अन्डिश्ट्रीविट प्रॉफिट वह होता है जिसे फ्यूचर के लिए समाल के रख लिया जाता है है तो बच्छों मैं अपको एक बार फिर बता देता हूं जहां पर के ऑप Capegel तो हिससे का नाम्हें पेले से का नाम्हें इंकम कर भापरटी और रॉसारी के का नामें इंकम फ्रॉंप फ्रॉंब इंकन सब्सक्र Kollege में डाता है प्रॉंफ अइंक्न from work income from property income from entrepreneurship तीनों सामिल होते हैं मानुलिजीए कोई डॉक्टर अपनाई के खोल कर अपनी जो पेसेंट उनको चेक कर रहा है तो इस केस में टीनीक भी डॉक्टर का रिसकी डॉक्टर का इसका मतला रेंट भी डॉक्टर को पे भालिजे एक vegetable seller, vegetable selling का काम कर रहा है या मोची जूते को सेलने का काम कर रहा है यहां पर वो खुद की नौकरी कर रहा है तो इस case में जो भी उसकी income हो रही है वो सब कुछ उसकी mixed income कहलाएगी यानि कि Mixed income क्या होती है इंकम from work भी सामिल होता है income from property भी सीवाइलो इंकम from rent भी सामिल होता है सरी इंटर्फ प्रेडूर्शी भी सामिल होता है और क्योंव पीलग नहीं कर सकते IIbox そ china नहीं सकते किो जौई कि इसको डिबहाइट नहीं जो वर्क से इंकम होई या से बोलते कमपकेंशन इंपलॉई इस प्रॉपर्टी और इंटर्प्रैजीश से इंकम हो रही उसे बोलते ओ प्रेटिंग सर्फ और कोई इंकम ऐसी है jsब तीनों ही कंपोनेंट्स आमेल है उसको बोलते मिक्सींकम तो जोड़ोगे यानि कि आप कम प्लस आप जोड़ दोगे मिक्स इंकम को तो यह कहलाएगी हमारी नेशनल इंकम सरी यह कहलाएगी हमारी सबसे पहले हमें क्लासिफिकेशन करना है उन यूट का जो प्रोड़क्शन यूनेट में लगे हुए है लिवाइट कर देते हैं उसके बाद हर सेक्टर के अंदर हमें यह पता करना होता है कि कि इंप्लॉई इंप्लाइज कितना है ठीक है के बारें पता करना है और इनको जोड कर हम क्या लिकालते है और अगर राष्टिया पता करनी है तो आपको इस वेल्यू में जोड़ देना चाहिए नेट फेक्टर इंकम फ्रॉम अब्रॉड मैं आपको एक बार फिर से समझा देता हूं बच्छो अगर आपके मन में कोई क्वेरी है तो तीन कंपोनेंट है इसको जब आप जोड़ दोगे तीनों की इंकम को तो आपको कहलाएगा और इसमें आप विदेशों से जो आय हो रही है वो भी जोड़ दोगे तो यह कहलाएगा नेशनल इंकम मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इंकम मेथर्ट समझ में आ गया होगा बेसिकली इंकम मेथर्ट जो है वो जितनी भी इंकम है उन सब को जोड़ कर बनाया जाता है